दानन्दां भोदिहि स्मितारुचिर पुर्णेंदु वदन प्रफूलां भोजन्माच्छद सद्रस सोबाक्षि उगल क्रिपापारावार स्रित सकल जीवाति सुखदो महास्त्रेयो मुर्तिर जयति सहिनारायन मुनि वर्निवेशरमनियदर्शनम् मन्दहासरुचिराद्ननाम्भुजन् पूजितं सुर्नारोतमेरमुदा धर्मनन्दनमहं वेचिंतय ओम यवतारिने स्री स्वामिनारायनायनमो नम ओम स्री हरिक्रिष्नायनमो नम ओम स्री पुर्न पुरुषोतमायनमो नम बोलो स्री स्वामिनारायन भगवान नीजे स्री हरिक्रुष्ना महराज नीजे स्री गणश्या महराज नीजे बदै वाला भक्तो ने थि जैई स्वामिनारे वाला भक्तो घढ़ांत्य प्रक्रणु त्रिश्मु वचनामरु चाले रियोशे भगवान स्रीहरी आपड़ा जिवा मुमुक्षुवने यहुका इक भाथु आपी रिया छे के जे भाथु मुमुक्षुने जीवन अंतिम स्वास सुधी साचववानू होई छे भगवान स्रीहरी आपड़ कुरुपा करीने वचनावत रूपी मुडी आपड़ा जेवा पाचला मुमुक्षुव माटे नंद संतोय संकलन करीन लख्युँ छे अंतियो प्रक्रन्ना त्रिसमा वचनावत मा बे बाबतों आपड़े प्रथम जोही ती महराज के अमारू मन अठके छे पुर्शोतम नाराइन नू मन जे आटकतु होई ये बाबतों के भी होई एक महराज के चिदाका श्मद्धे मूर्ती छे त्या मन अठके छे अने स्रीजी महराज जे स्थान ने आटलू मुचू केटेगरी मा मुके छे एज स्थान ने समकक स्रीजी महराज कोई भगत ने मुके छे जेटली चिदाका स्मद्धे मूर्ती नी किम्मत छे एटली जे स्रीजी महराज ने निर्दम भी भगत नी किम्मत छे कि जे भगत केवड भगवन ने राजी करवा माटेज त्याग राखेचे वैराग्य राखेचे ग्ण्यान करेचे जे काई करेचे पने उद्देश चे भगवन नो राजी पो भगवन ना राजी पास शिवाई कोई पन प्रकारनी महेच छाओ जेने नथी एवा भगतने जो इन स्रीजी माराज बहुर आजी थाई छे क्या भगती करे छाने साब्भास छे क्या आवीरीते भगती करे छे आटलो त्याग राखे छे आटलो वैराग्ये राखे छे आप पंज विशे माथी विरक्त छे आने मारा सिवाई के आई हेत नथी एनु एने अने अनेक प्रकारनू सनमान अने अनेक प्रकारनी एनी किर्ती एने मडे छे यस मडे छे सत्संग नी अंदर एने बधाई बहुं उच्च स्थिती नो छे आम बिर्दावे छे बहु सारा त्याग वैराग्य वाड़ा ग्णियान वाड़ा भकति वाड़ा छे, आम बिर्दावे छे, छिताइपना केटलो सजाग छे, के महाराशिवाई कोई व्यक्तीनो के कोई पन समाजनो कोई पन प्रकार ना सब्द ने इच्तों न थी, एटले महाराज के अमरु मन एन पर अठकी जाईशे आगड महराजावेजे वाद करेशेने आपड़े वांची स्वामी नारेन हरे स्वामी नारेन हरे अने वड़ी आ पांच वार्तानू अमारे नित्य निरंतर अनुसंदान रहे छे तेमा एक तो एम जे आपने आ देह मुकी ने जरूर मरी जोऊँ छे अने तेनो विलंब नथी जना तो एतो एमज निस्चेई जनाई छे जे आ घड़ी आक्षन मा आपने मरूँ छे ने सूख, दूख, राजीपो, कुराजीपो, सर्व क्रियामा एवी रिते वर्ते छे वो वैराग्य कहो माहराज के अमने पांच अनुसंदा नित्य अरेश, जे अनुसंदा अमने क्यारेई चुकाता न थी अनुसंदा न एटलेशू, कोई पन क्रिया करीरियो छे व्यक्ति, कोई पन कारिय करीरियो छे कोई पन व्यक्ति पन एनी इंदर कोई एना मुख्य कारियानू सचोट एने ग्ण्यान, मुख्य एनू लक्स छे ए बाजुनी सचोट एनी द्रश्टी एने अनुसंधान केवे अनुसंधान हम्मेशा क्रिया काईक बीजी थाई छे एनी मध्य जे राखवानु हो एने अनुसंधान केवे एक क्रिया करता करता अनुसंदान राखू न पड़े पन अनुसंदान नो अर्थज छे के क्रिया काई करो छो एमा तमारे काई बिजु याद राखवानु छे एनुना मनुसंदान छे जेम के व्यक्ती गाडी चलावे छे बातो करतो जाई छे पनेनु मुख्य लक्ष छे गाडी चलावी औने जे स्थान पर पॉंचू छे तियां से फरीते पॉंचू गाडी चलावता चलावता घनी बदी वातो करतो होई एका बिजा साथे बहुँ मजाक करता होई हस्ता हस्ता गाडी चलावता होई एमा अचानक एकसीडन था येवी परिस्थिती उभी था से एटले व्यक्ती बदी जवातों ने बंद करीने स्टेरिंग उपर हाथ मुखी देशे अने एनो संपूर्ण कंट्रोल गाडी ने कंट्रोल करवामा जतोरेशे एनु अनुसंदान छे एम आपड़ी जीवन दर्म्यान स्रीजी महराज पोते एक साधन दसामा अने साधक तरीके रहि ने वात करेशे के भगवान ना स्भक्त ने भगवान ना मारगे चालेला मुमुक्षू ने पाँच अनुसंदान जोईये एमानु पեղू अनुसंदान स्रीजी महराज पोताना वृत्तां द्वारा केशे के अमने मृत्युनु अनुसंदान नित्य रेचे के आपने आ देह मुकी ने जरूर मरी जाऊँछ महराज के अनुसंदान केटली जिग्याए रेचे सूखने दुखमा रेचे राजीपामा ने कूराजीपामा रेचे बद्धीज क्रियामा एउज सतत अनुसंदान रेचे के आ घडिये ने आ पड़े मरी जाओ छे वाला भक्तो मृत्यू अहीं स्रीजी महाराज अनुसंदान मृत्यू ये भई माटे नथी केता आपड़े तो बदाई स्रीजी महाराजनो आसरो करिने बेठा गुरुजी जेवा मोटा पुरुष्णो आसरो करिन बेठा आवा संतो भक्तो वच्चे आपड़ो वास छे आवा वचनामरुत जेवा सास्त्रो भक्त जिन्तमनी हरीलामरुत आवा सास्त्रोनो आपणने वांचन पठनने स्रवन छे मुरुत्युनों भई अहीं स्रीजी महराज आपनने नथी बतावता पन स्रीजी महराज चोक्कस आपनने एक अनुसंदान चोक्कस हापे छे के तमारो स्वास आ घडियेज बंध थवानी तैयारी छे केता वैराग्यनु स्वरूब स्रीजी महाराज आपणने पावा मागेछे मृत्युना अनु संधान थी मने विचारावया ए प्रमानेयों कवशु कि मृत्युनु अनु संधान स्रीजी महाराजे वैराग्य माटे आपीऊ छे पांच बाबतो, सव प्रथम थाई चे, के मृत्यू थी केटला फाइदा थे, मृत्यू ना अनुसंदान थी केटला फाइदा चे, पेल्लू, के जारे मृत्यू थावानू होई, जारे आवानू होई, आगडी आवानू होई, काले आवानू होई, पांच वरस पछी आवानू के सित्तिर वरस पछी आवानु होई अकस्मात्थी आवानु होई के पछी बेठा बेठा आवानु होई कोई पन रिते कारन के मुरुत्यू श्चरती मदभयात भगवान आ कि दुम। पन तमारा भय ब्रह्मांडे मृत्यू जीवन जानू छू, सदास सर्वत्र रहे छे फरतू जीवन जानू छू भगवानना भहितिज मृत्यू फरे छे, काड़नू चक्र सतत फरतू रहे छे क्यारेई पन कोईनी पन उपर आ प्रुथ्वी उपर आवी, अनेक जीवात्मा उपर एकाड़नू चक्र भगवाननी आग्न्याथी पड़तू होई छे, अने ना देह छुटता होई छे मृत्यू नो सिदो अर्थ थाई छे के पंज भूत्ना सरीर मा जारे प्रवेस थाई चैतन्यानू एनू नाम जन्म छे अने पंज भूत्ना सरीर मा थी जारे चैतन्या निकड़ी जाई छे एनू नाम मृत्यू छे मुरुत्यू अईस्रीजी मारा जी अनुसंदा न अपावे छे माँ पाँच बाबत मारा धारवा मुझब मने जे समझाई छे एक वोचू एक मुरुत्यू ना अनुसंदान्ती हम्मेसा मुरुत्यू नो दूख टड़ी जाई छे दूख न थी लागतू जेम क्यों एक्जाम्पल एक आपू अमेरिकानी अंदर कोई व्यक्ति आव्यो एने एउ केवामा आव्यो के तमारा विजा अमेरिकामा दस वरशना छे दस वरशनी तमारी पर्मेनेंट रेसिडेंसी आ अमेरिकामा छे ए व्यक्ति ने मगजनी अंदर रोज एक अनुसंधान छे के दस वरस सुधी हुँ अमेरिका मा रहवानो छो एने अचानक कोई कारणो शर बे वरस मा एउक एवामा आवे के अमेरिका देश तमारे छोडवानो छे चोकक से व्यक्तीने दूख थासे कारण के एने अनुसंधान राख्यू हतू रहतू बे वरस सुधी पन ए अनुसंधान हतू के दस वरस सुधी हुँ अमेरिका मा जो छो एज व्यक्ति छे अमेरिका मा आवे हो छे त्यारे एने केवा मा आवे के तमारी पास से बेज वरस छे बेज वरस पछी तमारे इथी तमारा देश मा पाछू जवानू छे ये व्यक्ति बेज वरस पछी हस्तो हस्तो जसे कारण के इने बे वरस तो दी रोज अनुं संदान राख्यू छे कि आजे मार्च 25,004 मा उन आवे होचु एटले मार्च 25,006 मा मारे इथी जवानु छे एटले येने बे वरस मां रूपिया कमावा छे जेकाई पदार्थो बेगा करवा छे जेकाई भोग भोगवा छे जेकाई सूख जोवा छे बाहिया द्रश्टिये जीवतो येने ये जेकाई जरूर छे बद्दुज भोगविले से बदुद लई ले से न बेवरस पची हस्तो अस्तो बेगो बरीने इंडिया के एना देशमा जासे त्या जहीने पन पेंडाय वेच से आनंद करसे पार्टी आपसे बद्दुज करसे एज व्यक्तिने दस वरस तारे रेवानुचे एम कहिने बेवरस पची मोकली देवामा आवेचे तो उदास थसे रड़तो रड़तो जसे एना देशमा जाईने रड़से एना कुटुम परिवार भेगा रड़से त्या जाईने दुखी थसे कारण सो बेवरस पची जवान तो एतो ग्योज पन एक वखत येनी मघजमा एफीत तूक्मारे दस वरस पची जवानुचे एनु अनु अनु संधान अतू ए अनु अनु संधान अने सुखी करे ओ अनु संधाने जेने दुखी करे और अनु संधाने जेने सुखी करे मृत्यू ये अनिवारिय वस्तू छे जेनू जनम छेनो मृत्यू छेज एटले हम्मेसा हूँ गणीक वकत कऊचू के व्यक्ति ये अंतरद्रश्टी करी दिवसमा एक वकत नहीं तो वधुमा वधु अठवाड़िये एक वकत पोतानी चीताने जोही लेवी जोए पोताना बौक्षने जोही लेवी जोए जोही बौक्समा जवानो ए तो पोताना बौक्षने एक वकत जोही लेवी जोए दिवसमा एक वकत एटलू अनुसंदान आपने नरे तो अठवाड़ी है एक वकत एटलू अनुसंदान नरे तो पंदर दीवस एक वकत स्री जी मारा तो पड़े पड़े कैशे परन्तु आपने कदाच एटला सजाग न होई है तो पन एक वकत आऊ जोही लेऊ जोही है क्या हूँ आप बोलतो चालतो खातो पीतो हसतो आँ जे काई देखाऊ छू एक दिवस कसुझ बोलावानू न थी कसुझ माराती थावान न थी आने बस आम आडो पड़ी गयो होईश ए पोतानी चीताने नित्य जोहानो जैन आनुसंदान छे ए व्यक्ती एटलो वईराग्यवान हसे बले ए आ जगतनी अंदर रहतो हसे बले आ जगतनी तमाम क्रियावने करतो हसे पन जारे मृत्यू आउसे त्यारेपने ने भई नहीं होई दूख नहीं थाई के मारो मृत्यू आवि आविग्यू 25 वर्शे आविग्यू 20 वर्शे आविग्यू हजू तो आब आकी छें नहीं थाई दुख नहीं थाई अखंडानन स्वामी चालया जाई छे वनमा अन जंगल नी अंदर सिह मढया चार स्वामी ये जोहा दूर थी भक्त चिंतामनी मां आख्यान आवे छे स्वामी ये जोया अचार सिहने त्यारे स्वामी ये सिहनी सामा चाले छे भक्त चिंतामनी नो आख्यान येव के छे स्वामी सिहनी सामा चाले सिहन जारे वाग नजीक आवे ये स्वामी पासे स्वामी पासे जार नजीक आवया अने सीह आम हामुजोई रहा कारण के स्वामी तो आम निदर थी नुपाता ये निहामे स्वामी ये सु विचार्यू वेलू मोडू पड़त यातन ते वातमा नहीं संदेह आवा शब्दो छे थोड़ोक मारे गावाम फेर पड़तो छे पन स्वामी ये तिया एव विचार्यू के मोडू वेलू आ सरीर पड़वा नुज छे एवातमा संदेह न थी जो ये अनुसंदान सो छे मृत्यूनू भगवान ना जेटला महान संतो भक्तो थया एना जीवनमा आ दोरो सतत रहो छे एने मृत्यून अनुसंदान सतत छे एटले एह हम्मेसा जेकोई कारिय के जेकोई क्रिया माँ छे एहुँ बिजी फाइदो आनो कव छू त्यारे कईस पन पेलू दूख न थाई स्वामी ये पेला सिहने एम किदू के मारी हाम हुँ जो इरिया छो थाप उगाम थाप लगाव मारी उपर स्वामी ने क्योँ विचार आवे मौडू वेलू आ सरीर पड़त आजे पड़िव वांदो न थी अने आ सरीर आवा वागना काम मा आवी ग्यू मारा मोटा भाग नो तो परोपकारी छू साद्धू छू मारू सरीरा वागना काम मा आवी शारू छे अने स्वामी जेर वागने किदू के तू मारी उपर थाप उगम त्यारे भगवान स्रीहरी ये वागना रदैमा प्रवेश करयो अने चार वाग स्वामी नी प्रदक्षी ना करीन पगे लागीन जतारिया इवी कथाचे पन स्वामी ने अनू संधान सतत हतु मोटा पूरुसोचे होई गही कालेज भक्त चिंतामनेनू प्रक्रन वांचितु रातरे सनीवारे युवा सबामा त्यारे आमा राजूलाना नागदान सोनी नी कथा नागदान सोनी जारे जतावेचे दंधो करवा माटेन पाछा वडेचे त्यारे वानमा बेठाचे न काठा उपर बेठाचे दरियामा पडी जाईचे स्थोड शरीर चे जाडू शरीर चे त्यारे एने जे भगवान ने प्रात्ना करी जेक प्रभु मारे कोई इच्छा न थी बस मारू सरीर छोड़ा विन धाम माले जव आज इच्छा चे मृत्युनो दूख न थी हमना अपड़ा अक्सर निवासे पुझे योगी स्वामी अमना धाम मागिया महराद न एने गुरुजी पुझे मृत्युनो भई चे न थी कारण के अनु संधान एने कोई जिग्ये रोज हसे मृत्युनो भई न थी महराज मड़ा चे एटले पन भई न थी पन मृत्यु आवे चे नु दूख न थाई भई चोकस ना होई पन दूख पन ना होई कारण के अनु संधान चे जन्म चे अटले मारू मृत्यु चे अटले दूख ना थाई कारण के मनुष्य नो ते वो स्वभाव चे विहारी लाल जी माराद लखे चे लांबा विचारो मनुष्यो करे चे त्रुष्ना गनी अंतरे ते धरे चे ते जोईने काड हश्यो रहे चे आवी अजान्यों जीवने ग्रहे चे जीव तो एवा बदा संकल्प और विकल्प करता होई आम करी ना खूँ छे नाम करी ना खूँ छे नाम करी ना खूँ छे तेरे काड उबोब हसे चे कि अमना मारे आने पकड़ी लेवानों छे ना खोटा संकल्पो करेशे माटे भगवान ना भगत ये भगवान स्रीहरी ना आ अनुसंधान मुझब भगवाने पोताना वृतान द्वारा मनें तमने समझावी छो के मृतिवनु अनुसंधान नित्य राखे निरंतर स्रीजी माराज्य राखवानु पोतानु केता होई तो आपड़े कदात निरंतर राखवा थी नट एवाएला होईये तो एक एवो विचार दिवसमा कोई एवो आपड़ो कोई एवा आखा दिवसना धार्मिक कारियक्रमों मा पांच मिनिट नो विचार एवो राखे के जे मृत्यू नो विचार इटला माटे विचार जरूरी छे के आपणा थी थती भूलो एमा थी आपने पाछा वाड़ से आपणी जगत तरफ नी कोई आसकती छे माथी आपने पाछा वाड़ से कोई क्रियाओ करवाना अतिशे वेग एमाथी आपने पाछा वाड़ से बीजू, मृत्यूना अनूसंदान थी सु थाई के जरूर विनानी जरूर विनानू करवानी इच्छा न थाई केटलीक वस्तु एवी छे का आपड़े दिवस दर्म्यान आपड़ा दिवस माँ वाला भग तो लिष्ट करिए के खरेखर मारा आत्यांति कल्यान माटे उप्योगी हुँ केटलू करतो होऊँ छो आखा दिवस देर्म्यां जीवन जरूरियात माटे तमारे ग्रहस्त आश्रम माँ छो पैसा कमावा जावू पड़े जोब करवा जावू पड़े धिन्दा बिदनेस करवा जावू पड़े पन एक करवा पच्छी कोईक समय बीजोपन छे कि जे समय मा ये नथी करवानू जो आनू संदान मा हसे तो बिजो करवानी इच्छा नही थाई आपड़े जेम कथा सांपड़वा तैयार थाई जीएचे बजन करवा तैयार थाई जीएचे एमज दिवस नो केटलोग समय बिजोपन काई करवा माटे तैयार थाई जेता होई ये छिए येले जरूर विना आनू करवानी इच्छा न थाई जेटली जरूर या तो एटली जित्था थाई बगदाल रुशी हता एने इठ्यो ते रामा आउतार था त्याना हता त्यार ना हता सत्यूग द्वापर त्रेता नकल यूग चार यूग नी एक चोकडी थाई दरेक यूग नी अंदर जेज जे सत्यूग मा प्रक्रिया थाई जे जे त्रेतामा थाई छे दरेक त्रेतामा रामा आउतार थाई चे शास्त्रून जय वह मत छेौ आरूशी मुण इठ्वते रामा आउतार थी आ प्रोथी उपरतत्योबि बोल्यज, तो कि इठ्वो ते रामा आउतार थिया, अवे इठ्वो ते रामा आउतार इटले किटला वर्षो किटला युगो थिया, खगोड गुगोड ना वचनामृत माथी गणी लेवाना किटला थाई, कदा जेना कैलकुलेशन पन नहीं थेई सकता होई, एने केवा मायुक अनुसंदान जो, थोड़ा काड जिवु अने जुपडुसु बांदुँओ, जरूरियात पुर्तूज करे, आपड़ा सस्संग नियंदर पन एवा घना भक्तो थिया, के जेने जरूरियात पुर्तूज करियू, मयारामने गोविंद्राम बट बे बेठा, रात रे, बे भा करता करता के सानो दंदो करीशू, अनाजनो करिये, आनो करिये, लोखननो करिये, लाकडानो करिये, आम एका भी जारे वातो करता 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 सवाहर पड़ी गई, त्यार मयाराम भट ने गोविंद्राम भट बे एका भी जा जोड़े वातो करता करता जर सवाहर पड़ी तिन तेरेवू बोलेा कि अजू दंधो नथी नाक्यों तियां तो हवार पड़ी गई आपणी पासे दंधो नथी तो आपने रोटला मड़ी जाई छे खावानू आपणी बदू पूरू थाई जाई छे वस्त्रनू पूरू थाई जाई छे मकान छे पछी आपणी आप वार मां संकल्व करयो के जीवन मां कोई दंधो करवो नहीं जरूर याद पूर्तु जे मड़े छे एक कमाईन भजन करवो मृत्युन अनुसंदान भगवान ना भक्त ने जरूर विनानू कारिय करवानी इच्छा नथी करवा देतू परिक्सित ने जयारे खबर पड़ी के तक्सक ठकी मारू मृत्यु साथ दिवसमा छे एटले परिक्सित सुक्देउजी ने खोडीने सुक्देउजी पासे बैसिन कथा सांबड़ वा बैसी गया परिक्सित राजा ने आखी पृत्वीनू राज्य हतू लेनी पासे वैभाव बदाई हता पन परिक्सित ने देख साथ दिवस मा मारू मुरुत्यू छे एला आवे भजवा जेवा भगवा नच्छे। मुरुत्यूना अनुसंदान्थी जे क्रियाओ खोटी थाई छे। जे टाईम आपड़ो भगवत्समरण विना जे क्रियाओ भगवत्समरण मा उपयोगी नथी एथवा जीवन जरूरी आत्मा पन जरूरी नथी पन खाली टेव पड़ी गई होया आपनने। गणी वुखता आपने यम थाई कथा कल्लाक साभड़ी लिदी आवे बाकी न कल्लाक रहा, तो आवे कल्लाक बे कल्लाक जाकता होये, ततेमा यम थाई कावे गाम गपा मारू एक कल्लाक कथा साम्पल़ी। अई त्यार ओनलाइन, हावे पशि बेकल लाक्सुदी जागवानू छे, त्यारे जेकाई कदा तमे ग्रहस्ता सर्मा छो चोक्रावने भनावाना होई, चोक्रावने तयर करवाना होई, कालनी, तयरी करवानी हो ए बदु करूँ जुए, ए बदु जरूरियातनू छे, जीवन जरूरी आत्मा पन जरूरी नथी अने मोक्षना मार्ग मा पन जरूरी नथी एवी क्रियाव थी मृत्युनु अनुसंदान हम्मेसा पाछा वाड़ेश माटे मृत्युनु अनुसंदान भगवान न बकते राखुँ जुई त्रीजु कोई पन दिवस मुरुत्युनु अनू संदहन जेनेशनine बंधन नहीं थाई कारं कि यहने इवी खबर छें आं छोड़वानू च्छे बंधन कया थी थाई जेने नथी छोड़वानू यहने बंधन थाई पर जेने खबर छें कि मुरुत्यू आ घडिये च्या छोड़वानु छे मारे एले आने क्या रहे पन बंधन नहीं थाई ए निर्बंद रेशे निर्बंद व्यक्ती एज थाई सक्षेक जिने मृत्तियुनु अनुसंदान सतता शे बीजी कोई रीते आप बद्धूज बद्धूज भगवान मा हेत करवानु छे कोईने एम थाई क्या मृत्तियु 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 ताटलु बद्धू मृत्तियुन याद करवानु स्रीजी महराज जेने एम केतावे के पड़े पड़े आमने अनुसंदान रहे छे ए वस्तु काईक जरूरी तो हशे आपड़ा माटे एटला माटे जरूरी छे के आपणने भगवान माँ अजू एटलू हेत नथी थे एक पड आपणने भगवाननी मुर्ति विसरायी नी अरे भगवाननी मुर्तिमा अखन वृत्ति माटेना चार उपायोमा पन स्रीजी माराजे गड़डा मध्यनु छत्रिस्म वचनामरू तेमा चार उपायो अखन मृत्ति नागिदा एमा पन भही बतावेँ छे एक भही छे ये पन भगवानमा अखन मृत्ति रखावेश माटे मृत्तियुनु आनुसंदान जरूरी छे आ लोक मा मनुष्यनु जीवन चंचडने अत्यांत नित्य छे बंधन न थाई क्यों बंधन न थाई जो बुद भगवाननी कथा छे नेपाडनी अंदर लुंबीनी शेर कपिलवस्तु नामनु एनु पेला नामतु कपिलवस्तु अन ए सेरनी दर सुद्धोदन नामना राजा आता एमने तियां सिद्धार्थ नामना बाड़क जुन्मया बहु पेले थी प्रतापी भजनी तपस्वी एनी प्रभा आभा बद्धु ये भी बदाने आजी देवा अवे राजकुमार जिन्मे एटला राजा ज्योतिश्यों ने भेगा करेया एना जन्माक्सर बतावया जन्माक्सर जुया जन्माक्सर जुईन ज्योतिश्यों एक इधु क्या बाड़क शे बहु प्रतापी शे आतो एनो प्रभाव एवो थाशे कि बहुँ मोटा राजा थाशे जो राजा थाशे तो बहुँज मोटा राजा थाशे अने नो प्रभाव एटलो हशे कि राज्यनी तमाम प्रजा एने चाहाशे बद्धा ही प्रजा उपरेनू आधिपत्य हशे आवा थाशे अने जो ए साधू थासे तो पन हज़ारो लोकों पर एनू आधिपत्य होसे साधू थासे तो पन एही माँ ए प्रभाव साड़ी होसे पन राजा सुद्धों ने बिला जोतिश ब्राम्ट के चे कि आ छोकरा ने जीवन मां क्यारे दूख न बताऊता आ छोकरा अगण क्यारे दूख नी वातो न करता एने दूख थी हम्मेसा दूर राग जोने वैभव मां डुबेलो राग जो तो ज ए राजा बन से नहीं तो ए साधूत थाई जसे राजा ए नकी करियो पोताना प्रधानो जी अंगत कारभारियो होई रानी होई दाशियो होई बदाई ने बेगा करी ने किदू क्या सिद्धार्थ छे एने कोईपन प्रकार नूँ दूख क्यारे बताऊ नी एने कोईपन प्रकार नी दूख हैनी आगल वात करवी नहीं एने मोज, सोग, भोग, वैभः एनी इंदर डुबेलो राखो एने जे जोईये एना करता एने दस गनु बदूए आपो एने क्यारे पन दूख नामनी वस्तुनो अनुभध ना थाओ जोए एने कोई दियस प्रष्णत ना थाओ जोएका प्रुथवी पर दुख छे क्या शुदी एना लगन न थाई जाए त्या शुदी राजा याओ फर्मान करियू सिद्धार्थ मोटो थाई, राज्यनी बार क्याई लही जवाम आवे नही वातो थाती होएके राज्य बहु मोटू छे तमारा पिता स्रीनी राज्य मा हुआ आउँ छे, एडले सिद्धार्थ साम्बढे ले सिद्धार्थ ने एम थाई कि मारे राज्य जोवा जाऊ छे રाज्य નોંય મારે આખું જોં છે જેને ગરીબી નથી જોઈ એને ગરીબી કેવી ખબર નોઓ સિધાર્થ મોટા થીય લગન કર્વામાં આવે એના યશોધરા પછી એક રાહુલ નો પૂત્ર થયો પછી સિધાર્થ ને રાજ્ય એકવખા જોવાની ઇચ્છા થઈ એલે પ્રધાનો કે આવ સિધાર્થે આ જોયુ આઓ વ્યકતી એને કોઈ દિવસ જોયોદ નથી એને તો પોતાની આજુ બાજુમાં જુાન દાશ દાશ્યો જોયા છે રુપાળા જોયા છે મૂગડ પેરેલા જોયા છે સોના ચાંદીના આભૂશનો પેરેલા ખીતો કોય જોયા નથી જેદ્ધાર થે સેદ્ધુ પૂશ્યુા પેલા સાર્થીને આકાણ છે એને કીદુ કીદુ કીયે સરીર આમ વાકો કેમ છે એને સરીવર કર્ચલ્યો કેમ છે એને આમ વાકો વાકો આમ ડંડાના આસ્રે કેમ આમ જાઈ આવાક્ડિના ટેકે ચાલો ઉપડે કોઈને ઉપાડવા પણ પડે સિધાર્ત વૃધ અવાસ્થા આવિજ હોએ અત્યાર્તો તો જુવાન છોને તમે રાજ્કુવાર એટલે તમે જુવાન છો એક દિવાસ તમને પન આઉતથાવાનુ સિદાર્ત કેએ મને આઉતાશે આઉતાશે તમારુઈ સરીર વડશે તમને કર્ચલે પડશે જારા અવસ્થા બઉક બદુ જરેન શરીર દુર્ગંધ મારે શિદાર થીએ જોયું સાર્થીન કે અલોવાંકો તો આકે ઓ આકોન તો એને પતન રોગ થઈલો પતન રોગ થઈલોશ હાં એટલે અને લોઈ પડે છે પરુ પડે છે રોગ મને પંં થાઈ તો કે યે ઉના કહી શકું પણ પૂરુવના કરોગ જોએવા હોઈ તે રોગ આજનમે થાઈ આજનમે કાઈ કરોગ એવા કરેઆ હોઈ તો પજી આગલા જનમે રોગ થાઈ પણ રોગ તો થાઈ કરોમા અનુસાં રોગ આવે શરીરમાં તો ખભા ઉપર કોકને હુવાડેલો નનામી લેન ચાર્જના ચાલેઆ જાઈ આખું ટોડું રડે લે સિધાર્ત કે આનો વજ જાજાઈ છે નો અગનીશંસ કાર છે અના બદા એના દુખના કારને રોએ છે તો સિધાર્ત કે મારી એક દિવાસ આખુ દુખા લે છે આમાં કોઈ જગ્યે સોખ નથીએ મૃત્યુ જોયુ અને સિધાર્થ પાછા તો ગયા રથમાં પન પાછા જેને રાજમેલમાં જેને વિચાર કરે છે કે આ ભોગ વહ્ભો આ બદું દેખાઈ છે એક દિવસ છોડિત દેવ મરુત્યુનુ અનુસંધાન મરુત્યુનુ અનુસંધાન ઘનાબદા બંદાનો છોડાવી દેચે સ્રીજી મારાજ પોતાના બહુજ આવી વાતો કરીચે સ્રી જીજી મારાજ અન્તર દ્રષ્ટી ની વાતો છે ગજબ ની છે એવી વાતો ની કઈંગ કે અની દ્રષ્ટી વાળ હય તે ઉને થઈ પણ બાહ્ય દ્રષ્ટી થઈ તે સ્સંગ માં પંતે જે સ્વામી વાતો મા અખંડ રેચે સ્રી જે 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 મનુશ્ય ને મુવાટાને પથારી ઉપર સુભારે હોય ત્યારે તે મનુશ્યમાંથી જોને પોતાના સ્વાર્તની વાસના ટડી જઇ જઇ જે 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 જઇ જે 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 જઇ જે इने यहां धाई सेगाव आ छोड़ो आनुज छे ईउदास्ती जाई आउने इना बिजडानी आउठीन ने आउस्था जेऊ शदा वरते छे महाराजे अहीं पन पोते मुरुत्यून अनुसंदन निवात करी अमारी कोरनू अने बिजानी कोरनू महाराज के अमने सदाई अन्त अवस्था जेव वर्ते छेक जाने बस आप पड़िव आत्ताउन अमना पड़िव जपेटा काल कायेसा बाज पेटा बाज काजेसा आत्त एव जपेलू बाज पक्षी आवे नाम पकड़िले एम एक दिवस मृत्यू आविने पकड़िले पन ए पेला जो आवू अनुसंदन राखेलू अशे मृत्यू थी बिभा माटे वाला बक्तों अजू बराबर याद राखो आ स्रीजी महाराजे मृत्यू थी बिभा माटे अनुसंदन न थी आप्यू पन मृत्यू थे एपेला काम करी लेवा माटे अनुसंदन आप्यूश मृत्यू थे एटले कोई क्रियानू बंदन न थाई एटले अनुसंदन आप्यूश मुरुत्यू छे ये सहज ता थी आपड़े स्विकारी सक्किये आजे आपड़ू मुरुत्यू आवे तो सहज थी आपड़े स्विकारी सक्किये भगवानना भक्तो होवा छताई आपड़े कई एक धाम्मा जाओ धाम्मा जाओ जाओ छे आउ आपड़े वारे वारे बोलता हो वही है कि आद देज चुटी जाई ने यह सुखी थी यह बगवन्ना धामा जी यह तो पन खरे खर महाराज आपने कदा जो रोक के काई प्रेरे तो तो कदा थाकिन की एक महाराज लई जाओ पन आवा हाज जाज होई एन महाराज आवी जाई तो आपने कदा सो बोलवा थानू महाराज पाच आपने सोज जो बोलताओं के महाराज आवेन जो लेज तो हारौ महाराज आञा जज यतु नवयार." ‟ीवे साखे हिन 25 अचल पने महाराज जाए खरेह आवी, तो तो सुमात्थि तो अठानू जन महाराज काburgी अंनिंग रोल्दा कामिकेर अातलो त् મૃત्यु પડે-પડે જેનો બુજો અર્તહે થાઈ કે સ્રીજી મેરાજ પડે-પ્ટે આપણને લેવા માટ માટે મિડાપ अत्यारे महरात साथे नो आपणो मेडाप छे कारण के रदैने विशे जिवर्यों छे जिवने विशे परमात्मा अखंड रहा छे आपणो मेडाप स्रीजी महरात साथे चे पन आपड़ी आखोनी आगड पंच विशाई नाएवा पड़दा छे आपड़े जगत तरफ पड़दा वो पड़ी गया छे कोई मोटा सादू ने पूछिऊ छे कोई के भगवान क्या छे तो के पड़दान पाछर पड़दानी पाछर पड़दान पाछर भगवान क्यो पड़दो कयो पड़दो खोले तो पड़दानी पाछर तो के पंच विशाई में आशकती रू आत्मेबे साथेज छे पन ये जे अनुभव या देहनी अंदर छिये अने देह भाव छे एटले देखातू न थी पन जो आ अनुसंदान के मृत्युनू अनुसंदान एटले आपड़े एवु अनुसंदान राख़नू के स्री जी माराज अमनाज मने आवे इंथी भेटवा अखंड माराज मने बेगो राखवा मथे छे आपड़े माराज राख़े आवे आपड़े माराज राख़े आवे अनुसंदान तो राख़े मृत्युनू ना राख़े तो मृत्युनेच सिमीनलर मृत्युनूच बिजु स्वरूप एटले स्री जी माहराद ने अखंड स्री जी महराद nya बेगा अखंड रम्बू स्री जी महराद न एकिनि यह सभानी अंदर स्री जी महराज के आमने यहां ठया करे एम एउ अनुसंदान, मुरुत्यून अनुसंदान केता स्री जी महराजमने आप पड़ेज अमनाज लेसे आउज अनुसंदान ये भगवान न बकते राखू जोई है, जेना थी एने क्यारेईपन बंधन न थाई चोथू, जे क्रिया धर्मसबंदी करवानी होई ने, ये ततकाड थाई, मुरुत्यून अनुसंदान थी शू थाई, विवेक आवे, कई क्रिया पेला करवी न कई क्रिया पछी करवी, आजे 10 मिनिट पछे आपड़ू मुरुत्यू थावानू होई, और एक बाजू उपर आपड़े माड़ा बाकी होई, तो शू करिये, आपड़े भगवान ना भगत अचिये, जगत नो जीव कदा जमीले, पण आपड़े खबरूए 10 मिनिट पछे मृत्यू थाई, तो आपड़े माड़ाश करिये, आपड़े भजनच करिये, जें परिक्सित जीये करियू, कान मृत्यूनू अनूसंदान विवेक बतावे छे, काले कर्यानू सुब जेह काज तेतो त्वराथी करूज आज, काले जे काम करवानू छे, ये त्वराथी आज करिलेओ, धर्मसबंदी, युदिष्टिर सदावरत आपता दा, तो युदिष्टिर पासे एक सदावरत लेव एक भिख्षुक मोडो आवे थोडो, आवे येनो सदावरत लो टाइम पूरो थी गियो, युदिष्टिर के भाई काले आओ जे, आजे नहीं, अवे भीम तो के वी बुद्धी नो के भाई, भीम सेन माटे ते हूँ लखियो ने, कोईनी बुद्धी बाव सरस्वाई तो आ भीम, तमने हूँ देखाई, तो के मने पहाड देखाई से, जाड देखाई से, पक्षी तो देखाई उद नहीं, बद्धुत देखाई बोलो, अर्जुन ने आख देखाई, आवा भीम, ये भीम ने बुद्धी, भीम आब दा तो भगवन, भगवन ना आउतार स्वरूप जेवा आता, पांडव होताई, बदा येभा हाता, भगवन ना बहु पाका भगतो होता, भीम ने शास्त्रनों अनुसंदान चे, भीम आजे नगारूव गाडिव, राज्य नियंदर नगारूव गाडिव, काईंक एलान करूँ होई, काईंक मोटू फरमान करूँ होई, क् भीम नगारूव गाडिव, आखू राज्य बेगू थाई गयो, युदिष्ठिर विचारे के अत्यार यू तो काईं मोटू काम थिऊ नथी, भीमे नगारूव गाडिव कें, ले बदा ये बेगा थिया, भीम सेनने पूछवा माई गयो, क्यें ते नगारू गाडिव, तो तमने खबर छे काल हवार तमे रेवाना छो, जो तमने खबर एटले तमने एवी खबर छे काल सवारूँ सदावरत आपी सेनो और थे चे के तमे मृत्ति उपर विजय मेडव एटले में नगारू गाडिवा, युदिष्ठिने पोतानी भूल समझाई गई, औने तरत ए कार यह करी ना क्यों, भगवान सबंदी क्रियावमाउं काल करी शा, मारा जे सारंपुर्णू चाउद्मू वचनामरूत, आडस अने प्रमाद नू वचनामरूत, युदिग चे आडस अने प्रमाद, गोपाडन स्वामी आडस नी व्यक्या करी, कि कि कसुच करवान इच्छा अने आडस, अने जे करवानु चे ना था, नतिक करवानु चे था अनना प्रमाद। शामी आवी व्यक्या करी, और आडस अने प्रमाद सारा-सारा मुमुक्षुनी अंदर ओहाईईचे, सारा-सारा, आपणे जे मुक्ष्ना मारके चालेला, अपणे जे isn prinå प्रमादनु आपने अनुसंदान दना होए यह आपना माटे बहु नॉर्मल वस्तु होए आपने यहाम बगवान तो भजीद लुँछो नै उसंतो न समागम तो करीद लुँछो नै यह अपने सहज होए यह जे क्रिया आज करवानी इच्छा थे मानिलो आज आपने उथे उ छो महीना पछी छोडिस आजे छोड़ दो घना एवा होए भगवान बगतौ आपने कही है कही केने कुटे होए अन तमेको कुटे छोड़ी दे जोने पगगत। स्वामी उचे ने छो महीन हम छोड़ी देश वांधो न थी ए पन सारू छे कोई ने बहुत एव होई यह कोई व्यस्टन के कहराब तरत कही दे स्वामी छोड़ी दोन पची एना थी ना पड़ाई एना करता ए धिरे धिरे प्रयत्न करे योग्यों छे पन किटलाक ने एव यह पड़ी जाई तो छो मीना एना छोड़वानों नकी कर वे पेला छुटी जाई तो जो एने बी खशन तो आजे छुट शे जे काई तरत नथी थतू एनी पाचन नू कारण मुख्य ए छे के मृत्तियुनों भई नथी जो भई होई तो एना भगवान सबंदी क्रिया तत काड और सहजमा थेए ततकाड थेए यह न काई छोड़वा माटे म्यानतत ना करवी पड़े आ संतो नाटली यूआन इन अंदर संसार छोड़वानों थाए तो ए छुटी जाई काईक तो विचार होई भगवान ना मूटा सादू माई एत होई पच्छी पन काईक विचार आपने लेवानुच्छु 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 दुबलो ना थे जे, प्रगट नो प्रगट अज रे, ये नजर नी हामे ज रे, कान के मुरुत्युनु अनुसंदा ने उचे के वैराज्य सतत प्रगट राखे, वैराज्य एटले भगवान मा हेत राखे, जगत मा थी विरक्ति करावे, कारण के ये नु कारण एचे के अनु उम्रमा विदूर थिया, अब भगा दोशी ने चिंता थे, कि सिवलाल ने घरवाडी नहीं, अने मारो छोकरो जुवान, उन लाखोपती, भावनगर राज्यमा मारू नाम, सिवलाल नुई नाम, अने सिवलाल ने केर घरवाडा नहीं, सिवलाल ने हमजावे बदा बेगा थे अने हूँ आवे आमा फसाव, एने हूँ आनु संदान छे, थोड़ा काड़ जीव उन्सु आमा फसाव, कोई ना जवाब ना आपे, गटपूर मा रगुविर्जी माहराज आवे, त्यारे आखु बोटा थी बगा दोशी नो परिवार गटपूर गयो, अने गटपूर गय अरगुविर्जी माहराज बोलावे, सिवलाल ने के सिवलाल अमारी एक आग्नया मांसो, बोलोन बापजी के, अमारी एवी आग्नया छे के तू लगण कर सिवलाल, बिजू लगण करले, तू विधूर थियो छे, पना भावनगर नियंदर तमारू बहु मोटू नाम, ख़क्र inanुरी करो, सिवलाल के बाबजी एक वात को, मारे जारे दस वरशनो अहतो त्यार में तमने किदू का ने साध्ःू करो, वर्ताल में किदू तू तमने याद छे, रगुविर्जी माहराज के हाँ, त्यारे तमने मने याम किदू, के तमारा पितान इन dizer शहे सेक तमे संसार मा रो और त्यारे इन भगवान बजो एटले महारास्री तमारी आगन्या थियों संसार मा गयो संसार नी अंदर गयो 10 वर्ष नी उम्मरे जहरे में तमने आ रजुवात करी तमारा केवा थियों संसार मा गयो मारे अत्यारे महरादव नी इच्छा थी मों वी दूर थियोछ फासु ओनल मारे त्रंदीुकरा थे मारे आवे संसार्नी अंदर मारे बीजिक गरवडि करवान जरूर न थी कदाच मारा बापान पेड़ियो हाचेवानी चिंतों थ्रंदीुकराथे पन बाबजी तमारे तो कोई छेद नहीं तद गादी उपर कोक योग्य तमारों बेहे तो बहु हार उकेवाई एटले काम करो ने तमें बिजु लगना करो यही मारी विननती चे तमने के जेना थी कोई संतान तमने था गादी पर बेशे रगुविरजी माहराज पन वैराग्य वान पुरूर्श होता रगुविरजी माहराज ने थिऊ कि आने तो उँ बढ़काड वाग्य आ मने बढ़काड देशे यह के जे वे बगा दोसी इन बोला वे कि दू का वह बहु वैराग्य वाडों छे ये कई अमारू हामड़ेम न थी एटले तमे न आवे कोई आग्रह करशो नहीं पन तमे एने गुनादितानन स्वामी आरे एच्चे एटले स्वामी न केजो एले स्वामी एने आग्ने करशे तो लगन करे भगा दोसी स्वामी पासे गया जुनागर जवानो तो ठातवowski स्वामी न केजो लगन करे यर श्वामी तो स्वामी गड़ालना स्थिती न जाने चे मोटा साधु तो बंधन मा नाखवानू इच्छेद नी यहले स्वामी ये बगा दोसी बहु मोटा थे स्वामी के शीवलाल जो रगुविर्जी मारादनु ना हम्बडे आवडा मोटा संप्रदाइन आचारिय यहनु ना हम्बडे तमारु ग्यां थी हम्बडे एटले अत्यारे जे नानो चे एटले वेगमा होई यहला चोवाठ मैना जवादो पची आपड़े वाद करीशु केवानो अर्थ के सिवलाल ने जो ए सतत अनुसंदान अदू को यहनी पास ए वाईराग्या सतत प्रगट रहनी पाचनु कारण यहादू का देहने मुक्वोच छे काले इटले तो नानी उमर नी अंदर एटलू मागी लिदू ने तो सस्संग नी सेवा थातिती बदुत था एट मानन स्वामी जार बिमार पड़िया आत्मानन स्वामी आठ महीना पेला जाहर कर दितू था आधि दीवसे आवीरित उ देह छोडिष इले पोतानु बद्धूज कामकाज मुकिन स्वामी नी सेवा माज़तार यह स्वामी जवाना थे अतर सिवलाल सेठे माग्यू के स् मने तमारा तेर माना दिवसे, क्याक लखिए शोड माने दिवसे, पन तमे मने लेवा आउजो, त्यारे स्वामी ये बेचार वखत किदू सिवलाल ते आसू माग्यो, तू तो बगा दोशी नो पेडी नो वारसदार ने किटला सुखाई गर नो छोकरो न ते आउजा माग्यो तारे मोत नी हूँ जरूर छे, अई रे, सत्संकर, सेवा कर, शिवलाल के स्वामी ने, तमे किदू तू ने क्यों फरू ने आवे बस मनलाई जजो, जो अनू संधान हतू, अनू संधान हतू त्यारे मगाई। ये ये वालू त्यारे मगाई। ये श्रीजी महराज एकला व चावयकसमात थी छूटे, रोग थी छूटे, पीडा थी छूटे, कोई आपनने गोडी मारेने छूटे, आपने क्या परवत परती पडी जी एन छूटे, आपने पलेन मा बेठों पलेन टुटी जाइन छूटे, आपनने एटेक आवेन छूटे, आजे कैंसरादीक रोगो था जेवा रोगो थी आपणु सरीर छुटे पन आपणे अनुसंदाने राखवानु छे क्या देहे छोडिन आपणे पुर्षोतम नारेने दरेक पड़े मडवानु छे इअनुसंदान थी आपणने वयराज्या संसार नीएंदर सततरे औने भगवानमा हेतरे एवु महराद नु महराज ना आ अनुसंदान जे पाँच छे माना आनुसंदान आपणे ममुक्षुए सतत याद राखवा जेवु छे आवे महराज पोतानु बिजू अनुसंदान आपणने आउतिकाले केशे अरिकृष्ण महराज नीजे स्री पतिम स्री धरं शर्वदे विष्वरं भक्ति दर्मात्मजं वाशुदेवं मादवं केशवं कामदं कारणं स्वामिनारायनं निलकंटं अरिकृष्ण महराज नीजे